Hello everyone, welcome back to my channel cake house by Anupriya. दोस्तों, आज हम मावा की gujiya बनाएंगे, जिन्हें विशेषकर होली या दिवाली पर ही बनाई जाती है। तो हो दोस्तों, होली आने वाली है तो आज हम gujiya बनाएंगे। यूपी में विशेषकर इन्हें gujiya के नाम से जानते हैं और महाराष्ट्र में इन्हें करंजी के नाम से जानते हैं। तो चलिए आज हम शुरू करते हैं मावा की gujiya बनाना। इसके लिए हमने सबसे पहले ये 500 ग्राम मावा लिया था, जिसे हमने भून लिया है बहुत बहुत अच्छे से, और भूनने के बाद इसको हमने अच्छे से ठंडा कर लिया है। ठंडा करने के बाद ही इसके अंदर हम सारे ingredients डालेंगे। हमने 200 ग्राम बूरा लिया है, 50 ग्राम नारियल, 50 ग्राम काजू और 50 ग्राम बादाम और 50 ग्राम ही हमने किशमिश लिया है। बाद काजू और बादाम को हमने क्रश कर लिया है। तो चलिए मावा के अंदर हम सबसे पहले बूरा डालेंगे और बूरा थोड़ा-थोड़ा करके ही डालेंगे और बूरे को हम अच्छे से मिला लेंगे और इसके अंदर हमने सारा बूरा डाल लेंगे। देखिए हमने अच्छे से मिला लिया है और बाकी का बूरा जो बचा था इसे भी हमने इसके अंदर मिक्स कर दिया है। और बूरे को हम पहले छान लेंगे अच्छे से, तब उसके बाद ही हम इसके अंदर मिलाएंगे ताकि इस बूरे के अंदर कोई गांठ ना रहे। उसके बाद हम सारी मेवा डालेंगे। मेवा को एक एक करके इसके अंदर हम डाल देंगे और उसे एक चम्मच की मदद से अच्छे से मिला लेंगे। देखिए मेवा और बूरा और मावा तीनों चीज़ों को हम अच्छे से मिलाएंगे। ये पूरी तरह मेवा के अंदर मिक्स हो जानी चाहिए। मा, मावा जो जितनी भी मेवा हमने डाली है मावा के अंदर पूरी तरह से मिक्स हो जाइए। देखिए सारी मेवा इसके अंदर मिक्स हो चुकी है। तो अब हम इसको एक ढक करके अलग रख देंगे और इसका आटा तैयार करेंगे gujiya का। ये हमने 500 ग्राम मैदा ली है और इसको हम अच्छे से छान लेंगे और इसके अंदर हमने 2 चम्मच बड़ा बड़ी चम्मच जो होती है घी की ली है और इसके अंदर हम पूरा मिला लेंगे। 2 बड़ी चम्मच घी इसके अंदर। मैदा और घी आपस में पूरा मिक्स हो जाना ही चाहिए। घी थोड़ा हमारा कम लग रहा था तो 1 चम्मच हमने और इसके अंदर ऐड किया है। देखिए अब हमारा घी और मैदा अच्छे से मिक्स हो गई है और हम चेक करेंगे कि हमारी मुट्ठी बंद हो रही है कि नहीं। देखिए मुट्ठी अच्छे से बंद हो रही है, यानी कि हमारी मैदा एकदम से परफेक्ट हो गई है। अब हम इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और मैदा को गूंथ लेंगे, एक डो की शेप में लेके आएंगे। इसमें धीरे-धीरे ही पानी डालेंगे क्योंकि हम मैदा को बहुत सॉफ्ट भी नहीं बनाएंगे और बहुत हार्ड भी नहीं रखेंगे। तो जितना मैदे को पानी की ज़रूरत होगी उतनी मैदा में हम पानी धीरे-धीरे करके ही डालेंगे और इसको हम गूंथते चले जाएंगे। देखिए हमारी मैदा अब अच्छे से गूंथ गई है, मतलब पानी की अब बहुत ज़्यादा इसके अंदर ज़रूरत नहीं महसूस होगी। इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे अभी हम।
देखिए, और इसको हम अच्छे से एक डो की शेप में ले आएंगे। अब देखिए, अब हमें पानी की इसमें ज़रूरत नहीं है। इसे हाथों की मदद से अब रगड़ रगड़ के दबा करके इसे अच्छे से गूंथ लेंगे। जब ये अच्छे से एक डो की शेप में आ जाएगा तो हम इसे ढक कर गीले कपड़े से और थोड़ी देर के लिए 10 से 15 मिनट के लिए इसे हम रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। और देखिए, ये हमने एक, अ, gujiya को चिपकाने के लिए मैदा और पानी का घोल तैयार किया है, जिससे कि हमारी gujiya जब हम बनाएंगे तो अच्छे से चिपक जाए। और देखिए, हमें 10 से 15 मिनट हो चुके हैं और इसको हम 1-2 मिनट के लिए और गूँथ लेंगे। उसके बाद हम इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ बनाएंगे। इसकी बहुत छोटी-छोटी, नींबू से भी मतलब छोटी लोइयाँ होती हैं इसकी, बहुत छोटी-छोटी लोइयाँ तोड़ लेंगे इसकी बिल्कुल, क्योंकि gujiya की जो पूड़ी होती है वो बहुत पतली बनाते हैं हम, जिससे कि हमारी gujiya एकदम अच्छे से सिक जाए, परफेक्ट बने एकदम से। तो इनकी हम सबने लोई बना ली है देखिए, और अब हम इनकी पूड़ी तैयार करेंगे। चकले पे हम बेलन की मदद से इसकी बड़ी सी पूड़ी बना लेंगे। बहुत बड़ी भी नहीं बनाएंगे और बहुत छोटी भी नहीं बनाएंगे। जो ये gujiya के जो सांचे होते हैं उसके ऊपर आराम से आ जाए इतनी बड़ी पूड़ी हम बेल लेंगे। और पूड़ी ऐसी होनी चाहिए कि हमारी नीचे की उंगलियां दिखाई दें, देखिए एकदम ट्रांसपेरेंट। तो ऐसे करके हम एक-एक करके अपनी सारी पूड़ियों को बेलेंगे। पूड़ियाँ बेलने में थोड़ी सी परेशानी अगर हो तो हल्का सा चिकनाई लगा लीजिएगा, और नहीं तो ऐसे ही बिल जाती है क्योंकि इसमें बहुत घी होता है। देखिए हमारी पूरी बन चुकी है पूरी। अब हम इसके अंदर स्टफिंग करेंगे। जो हमने घोल बनाया था वो हमने रख लिया है पास में, और अब हम सांचे के अंदर एक एक पूड़ी रखते जाएंगे और इसके अंदर जो हमने स्टफिंग तैयार की थी वो हम एक एक चम्मच, बड़ी चम्मच इसके अंदर, हमारी चम्मच थोड़ी बड़ी है, और इसके अंदर हम एक एक चम्मच रख देंगे और इसके चारों तरफ अब हम उस घोल को लगा देंगे ताकि हमारी gujiya जब हम सेकेंगे तो फटे नहीं। और इसे बाकी की जो पूड़ी का आटा बचा रहता है उसे हम निकाल देंगे। इस, इसी तरह से हम और gujiya भी भर लेंगे। देखिए, और बाकी का ऐसे ही वापस से फिर इसके ऊपर लगाएंगे और इसके बाकी पूड़ी को काट देंगे। सांचे से जो बाहर पूड़ी निकली रहती है उसको अलग कर देंगे। इस तरह से हम अपनी सारी पूड़ियों का बना लेंगे gujiya. देखिए हमारी gujiya बनकर तैयार हो गई हैं ये। अब हम इनको फ्राई करेंगे। अभी हम इनको ना फ्राई करने से पहले इनको जित बाकी की gujiya बनाएंगे उतनी देर के लिए एक कपड़े के अंदर इनको चादर हमने बिछा लिया और चादर बिछा करके उनके ऊपर हम इनको रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे ताकि ये सूखे नहीं, और इनको कवर भी कर देंगे।
देखिए, और इसको वापस चादर के साथ ही कवर कर देंगे ताकि ये ऊपर से सूखे नहीं। और बाकी की gujiya भी हम इसी तरह से बनाएंगे और इसके अंदर रखते चले जाएंगे। देखिए अब हमारी gujiya बन चुकी हैं। तो अब हम इसके लिए फ्राई करने के लिए ऑयल गरम करेंगे। देखिए gujiya हमारी पूरी तैयार हो गई हैं और एक गैस पर अब हम कढ़ाई रखेंगे और उसके अंदर ऑयल डाल देंगे। ये हमने रिफाइंड ऑयल डाला है, आप चाहो तो घी में भी बना सकते हैं। मैंने रिफाइंड ऑयल में gujiya से सेकेंगे हम। तो हमारा तेल बहुत गर्म नहीं है, बहुत तेज़ हीट पर इनको नहीं सेकते हैं, लो टू मीडियम हीट पर ही गुजियाओं को सेकते हैं हम। तो एक एक gujiya हम इसके अंदर डालते जाएंगे और देखिए gujiya अपने आप ही पलट जाती हैं। जैसे ही ये फूलने लगती हैं तो अपने आप ही ये फूल पलट जाती हैं। तो इन्हें धीमी आंच पर ही हम सेकेंगे और जब हमारी gujiya हल्की ब्राउन हो जाएंगी तब हम इनको निकाल लेंगे। देखिए gujiya हमारी एकदम बढ़िया सिकी हैं और इनको हमने एक प्लेट में निकाल लिया है। इसी तरह से अब हम दूसरा बैच डालेंगे इसके अंदर। gujiya खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं दोस्तों। जब gujiya हम खाना शुरू करते हैं तो कंट्रोल नहीं होता है और gujiya कब ख़त्म हो जाती है पता ही नहीं चलता। तो देखिए इसी तरह से हम दूसरा बैच भी तैयार कर लेंगे। देखिए इनको भी हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। इस तरह से हमारी सारी gujiya सेक करके तैयार हो गई हैं। देखिए हमारी gujiya लग रही है ना एकदम टेम्पटिंग यमी। अगर आपको मेरी gujiya पसंद आए दोस्तों तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.